नमस्कार दोस्तों, VNKD STUDY PORTAL के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम सब इस वीडियो में सामान्य हिंदी से 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों का प्रैक्टिस करेंगे। यदि आप लोग UP Lekhpal, UPSI, jail warder या वह सभी एग्जाम जिसमें हिंदी पूछा जाता है उन सभी का तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज हम सब कुल 30 प्रश्न पढ़ेंगे। आपका 30 प्रश्नों में से जितना भी प्रश्न सही होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा। इससे पहले दोस्तों, यदि आप अभी चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। आज इसका प्रैक्टिस सेट पहला है, तो चलिए हम सब शुरू करते हैं। तो देखिए, आज का जो पहला प्रश्न है आप सब इसे बताइए। प्रश्न नंबर एक है, बताइए भाषा का निर्माण किसके संयोग से होता है? विचार के, कि शब्द के, कि ध्वनि चिन्ह के, कि वाक्य के? तो देखिए, पहले का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। भाषा का निर्माण देखिए जो होता है ध्वनि चिन्ह के संयोग से होता है, तो पहले का ऑप्शन नंबर सी सही होगा, इसे याद रखिएगा। दूसरा प्रश्न आपसे बताइए, बताइए कि भाषा शब्द की उत्पत्ति किस धातु से हुई है? भाष से हुई है कि भाष्यम से हुई है कि भाष से हुई है कि भाष से हुई है? बताइए दूसरे का कौन सा विकल्प सही होगा? तो देखिए, दूसरे का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। भाषा शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वह भाष धातु से हुई है, तो दूसरे का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। दोस्तों, हम सब जितना भी प्रश्न पढ़ रहे हैं यह सब देखिए प्रीवियस ईयर के परीक्षाओं में यह सही पूछे गए प्रश्न है, इसलिए आप इन प्रश्नों को ध्यान से पढ़िए। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर तीसरा है, बताइए कि हिंदी भाषा का कौन सा रूप मानक हिंदी के रूप में स्वीकार किया गया है? बताइए, पहाड़ी हिंदी कि पूर्वी हिंदी कि पश्चिमी हिंदी की खड़ी बोली? तो देखिए आप सब तीसरे का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो देखिए, हिंदी भाषा के खड़ी बोली को मानक हिंदी के रूप में स्वीकार किया गया है, तो तीसरे का ऑप्शन नंबर डी सही होगा, इसे आप सब याद रखिएगा।
अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर चौथा है, बताइए निम्नलिखित में से हिंदी भाषा की लिपि है। बताइए देवनागरी है कि ग्रीक है कि अरमाइक है कि रोमन है? तो देखिए प्रश्न नंबर चार का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। हिंदी भाषा की जो लिपि है देवनागरी है, याद रखिएगा। तो चौथे का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा।
अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर पाँच है, बताइए हिंदी भाषा में बोलियों की संख्या है पंद्रह है कि अट्ठारह है कि बाईस है कि पच्चीस है। तो देखिए प्रश्न नंबर पाँच का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। हिंदी भाषा में बोलियों की संख्या कुल अट्ठारह है, याद रखिएगा। तो पाँच का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। और देखिए दोस्तों हिंदी के अंतर्गत पांच उपभाषा आती है, इसे भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर छः है, बताइए हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में कब स्वीकार किया गया है। देखिए यह बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है, यह कई बार एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन है। तो बताइए हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में कब स्वीकार किया गया? चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, कि चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, कि चौदह जनवरी उन्नीस सौ पचास को, कि चौदह अगस्त उन्नीस सौ पचास को। तो देखिए छः का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में जो स्वीकार किया गया चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, तो इसे याद रखिएगा।
अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर सात है, बताइए संघ की भाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है? बताइए। ऑप्शन नंबर ए दिया है एक सौ तैंतालीस, बी दिया है तीन सौ तैंतालीस, सी दिया है पाँच सौ तैंतालीस, डी दिया है दो सौ तैंतालीस। तो देखिए सात का ऑप्शन नंबर बी सही होगा, यानी संघ की भाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में कहा गया है। तो सात का ऑप्शन नंबर बी सही होगा, इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर आठ है, बताइए दही शब्द है। बताइए आप सब दही किस प्रकार का शब्द है? स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है कि ए और बी दोनों, कि इनमें से कोई नहीं। तो देखिए प्रश्न नंबर आठ का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। दही जो शब्द है पुल्लिंग शब्द है, याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर नौ है, इससे बताइए आज संचार माध्यमों में हिंदी भाषा के किस रूप का प्रयोग होता है? बताइए मानक का कि टकसाली का कि पूर्वी का कि पश्चिमी का। तो देखिए नौ का ऑप्शन नंबर ए सही होगा, यानी आज संचार माध्यमों में हिंदी भाषा के मानक रूप का प्रयोग होता है, तो नौ का ऑप्शन नंबर ए सही होगा, इसे याद रखिएगा। दोस्तों यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दीजिए, साथ ही शेयर भी कर दीजिए। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर दस है, देखिए प्रश्न दिया है ञ का उच्चारण स्थान होता है। देखिए कोई लोग इसे अंगा भी पढ़ते हैं, तो बताइए ञ का उच्चारण स्थान क्या होता है? कंठ होता है कि तालव्य होता है कि मूर्धन्य होता है कि नासिक्य होता है? तो देखिए दस का ऑप्शन नंबर ए सही होगा, यानी आप सब देखिए क वर्ग के जितने भी हैं, यानी देखिए क ख ग घ ञ यह सभी कंठ के अंतर्गत आते हैं, तो दस का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा।
अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर ग्यारह है, बताइए समूहवाचक संज्ञा है, गुलाब है कि अंगूर है कि पौधे हैं कि चावल हैं। तो देखिए ग्यारह का ऑप्शन नंबर बीस सही होगा। तो देखिए अंगूर जो है यह समूहवाचक संज्ञा है, तो ग्यारह का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा, इसे आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर बारह है, बताइए संस्कृत के ऐसे शब्द जिन्हें हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं कहलाते हैं, तद्भव कहलाते हैं कि विदेशज कहलाते हैं कि देशज कहलाते हैं कि तत्सम कहलाते हैं। तो देखिए बारह का ऑप्शन नंबर डी सही होगा, यानी संस्कृत के ऐसे शब्द जिन्हें हम ज्यों का त्यों प्रयोग में लाते हैं तत्सम कहलाते हैं। बारह का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर तेरह है, बताइए नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए, यानी आपको बताना है कि कौन सा तत्सम है। ऑप्शन नंबर ए दिया है गोधूम, बी दिया है पड़ोसी, सी दिया है शहीद, डी दिया है बहू। तो देखिए तेरह का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। तो यहाँ पर देखिए गोधूम जो है यह तत्सम है और देखिए इसका तद्भव जो होता है गेहूं होता है, यानी देखिए गेहूं का जो तत्सम होता है गोधूम होता है, याद रखिएगा। तो तेरह का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर चौदह है, इसे बताइए नीचे दिए गए विकल्पों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। ऑप्शन ए दिया है मर्म, बी दिया है प्रलाप, सी दिया है मुँह, डी दिया है बैंक। तो बताइए चौदह का कौन सा विकल्प सही होगा। तो देखिए चौदह का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। यहाँ पर देखिए मुँह जो है यह तद्भव शब्द है, तो चौदह का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर पंद्रह है, बताइए वानर का तद्भव रूप है। ऑप्शन नंबर ए दिया है बांदर, बी दिया है बांदर, सी दिया है बानर, डी दिया है बंदर। तो देखिए पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। वानर का जो तद्भव होगा वह बंदर होगा, याद रखिएगा। तो पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर सोलह है, बताइए दर्शन का तद्भव रूप है। ऑप्शन नंबर ए दिया है दर्शन, बी दिया है दर्शन, सी दिया है दर्शन, डी दिया है दर्श। तो देखिए सोलह का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। दर्शन का जो तद्भव रूप होगा वह दर्शन होगा, तो सोलह का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा। देखिए दोस्तों एग्जाम में अधिकतर देखिए जब तद्भव तत्सम पूछा जाता है तो काफ़ी लोग गलत कर देते हैं, इसलिए आप इन प्रश्नों को ध्यान से पढ़िए क्योंकि ये सभी देखिए एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर सत्रह है, इसे बताइए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? बताइए खेत की उद्गम की अजीब की कोर्ट। तो देखिए सत्रह का ऑप्शन नंबर बीस सही होगा। तो उद्गम शब्द जो है यह तत्सम शब्द है, याद रखिएगा। तो सत्रह का ऑप्शन नंबर बीस सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर अट्ठारह है, बताइए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है? ऑप्शन नंबर ए दिया है बिच्छू, बी दिया है बर्र, सी दिया है भ्रमर, सी और यहाँ पर देखिए डी दिया है खड़पद। तो देखिए अट्ठारह का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। यहाँ पर देखिए बिच्छू जो दिया है यह तद्भव शब्द है, तो अठारह का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर उन्नीस है, बताइए निम्नलिखित तत्सम तद्भव में से कौन सा विकल्प अशुद्ध है? ऑप्शन नंबर ए दिया है श्रृंगार का सिगार, बी दिया है नृत्य का नाच, सी दिया है दधि का दही, डी दिया है चक्षु का आंख है। तो देखिए उन्नीस का ऑप्शन नंबर डी सही होगा, यानी जो यह दिया है चक्षु का आंख यह अशुद्ध है, तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर डी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर बीस है, बताइए पहचान का तत्सम शब्द है, प्रज्ञान होगा कि प्रत्यभिज्ञान होगा कि अवधान होगा कि अभिधान होगा? तो देखिए बीस का ऑप्शन नंबर बीस सही होगा। पहचान का जो तत्सम शब्द होगा प्रत्यभिज्ञान होगा, इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर इक्कीस है, बताइए निम्न में से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? ऑप्शन नंबर ए दिया है घृत, बी दिया है आंसू, सी दिया है दुग्ध और डी दिया है अतिन। तो देखिए इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आंसू देखिए यह तत्सम शब्द नहीं है, तो इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर बाईस है, इसे बताइए, बताइए देश में जन्मा शब्द कहलाता है, विदेशी कहलाता है कि देशज कहलाता है कि आगत कहलाता है कि इनमें से कोई नहीं? तो देखिए बाईस का ऑप्शन नंबर बीस सही होगा। देश में जन्मा शब्द जो कहलाता है देशज कहलाता है, तो बाईस का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर तेईस है, इसे बताइए, बताइए गाड़ी शब्द है, देसी शब्द है कि आगत शब्द है कि विदेशज है कि विदेशी है? तो देखिए तेईस का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। गाड़ी जो शब्द है यह देसी शब्द है, तो तेईस का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा।
अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर चौबीस है, बताइए विदेशी भाषा से आए शब्दों को क्या कहते हैं? देसी कहते हैं कि यौगिक कहते हैं कि आगत कहते हैं कि देशज कहते हैं? तो देखिए चौबीस का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। विदेशी भाषा से आए शब्दों को आगत कहते हैं, तो चौबीस का ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही होगा।
अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर पच्चीस है, इसे बताइए। बताइए निम्न में मुस्लिम शासन के प्रभाव से आया शब्द है, रेल है कि हवालात है कि गिलास है कि बाड़ा है। बताइए पच्चीस का कौन सा विकल्प सही होगा? तो देखिए पच्चीस का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। यहाँ पर देखिए मुस्लिम शासन के प्रभाव से जो आया शब्द है वह हवालात है, तो पच्चीस का ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर छब्बीस है, बताइए निम्नलिखित शब्द समूहों में से देशज शब्द का उदाहरण है। बताइए समय, मलेरिया, ऑप्शन नंबर बी दिया है डोंगी, चेला, सी दिया है भात, अन्नास, डी दिया है पैसा और ओट। तो बताइए इनमें से देशज शब्द का उदाहरण कौन सा होगा? तो देखिए छब्बीस का ऑप्शन नंबर ए सही होगा। तो यहाँ पर देखिए समय, मलेरिया, ये दोनों देखिए देशज शब्द के उदाहरण हैं, तो छब्बीस का ऑप्शन नंबर ए जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर सत्ताईस है, बताइए निम्नलिखित शब्दों में से फारसी शब्द का उदाहरण है। बताइए अल्लाह है कि आवाज़ है कि अक्ल है कि औरत है। तो देखिए सत्ताईस का ऑप्शन नंबर जो होगा आपका बी सही होगा। तो देखिए आवाज़ जो है यह फारसी शब्द का यहाँ पर देखिए उदाहरण है, तो सत्ताईस का ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही होगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर अट्ठाईस है, बताइए अलमारी शब्द है यह अरबी है कि संस्कृत है कि पुर्तगाली है कि फारसी है। तो देखिए अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अलमारी जो शब्द है यह एक पुर्तगाली शब्द है, याद रखिएगा, क्योंकि यह प्रश्न देखिए एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया प्रश्न है, तो इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर उनतीस है, बताइए फ्रेंच भाषा का शब्द है, रूबल है कि पठान है कि बहादुर है कि अंग्रेज है। तो देखिए उनतीस का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो देखिए अंग्रेज जो है यह फ्रेंच भाषा का शब्द है, तो इसे आप सब याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपसे बताइए, प्रश्न नंबर तीस है, बताइए केला का तत्सम शब्द है, केलका होगा कि कदरलिक होगा कि कदलिका होगा कि कदली होगा। बताइए तीस का कौन सा विकल्प सही होगा? तो देखिए तीस का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। केला का तो तत्सम शब्द होता है कदली होता है, तो तीस का ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तो दोस्तों आज का यह आखिरी प्रश्न था। आज हम सब कुल तीस प्रश्न पढ़े हैं। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।